Hi, good morning all of you. कैसे आप सभी लोग? तो आज है मेरे हस्बैंड का बर्थडे, तो एक छोटा सा सेलिब्रेशन कर रहे हैं घर में ही, क्योंकि बर्थडे तो हम बच्चों का ही मनाते हैं ज़्यादा धूम धड़ाके से। और लेकिन इस बार हमने सोचा, बच्चों ने सोचा कि जैसे बच्चों का बर्थडे मनाया जाता है, तो बच्चे आए हैं घर पर और इन्होंने सोचा कि चाचा का बर्थडे बिल्कुल वैसे मनाते हैं।
पप्पी
तो कैसे करेंगे?
हम जाएंगे, केक कटिंग करेंगे और खाना वाना खाएंगे।
हाँ,
हमने बलून्स भी लगाए हैं, फिर चाचा आएंगे, चाचा को गिफ्ट में साइकिल भी मिली है।
ये सारे बच्चे यहाँ आए तो देखते हैं कि बलून्स कैसे। तो ये सजावट जो मैंने इन्होंने करी है बच्चों ने, ये बलून्स लगा दिए हैं और cake cutting करेंगे। थोड़े से बलून लगाए हैं, हैप्पी बर्थडे का ये लोगो भी लगा दिया है इन्होंने, हैंगिंग लोगो जो भी है ये। और अब केक कट करेंगे हम लोग खाना खाने के बाद।
तो शाम हो गई है और मैं आ गई हूँ अपने किचन में वही खाना बनाने के लिए, और साथ साथ मैं यश के साथ बातें कर रही हूँ। यश को आपने देखा होगा मेरे काफ़ी शॉर्ट्स में अभी के, और वही मेरी वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा है क्योंकि घर आए हुए हैं बच्चे अपने चाचा का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए।
हमारी वीडियो भी रह गई आधी।
और हमने बाहर से खाना नहीं मंगाया है क्योंकि मैंने सोचा घर में ही बना लेती हूँ। अगर मुझे सारी चीज़ बनानी आती है तो मैं घर में ही, मुझे खुद को खाना बनाना पसंद है, तो इसलिए मैंने मटर पनीर की सब्ज़ी और नान बना रही हूँ और उसी से मैं बात कर रही थी बनाते बनाते। तो ये सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है और राइस अभी बनने वाले हैं। और यकीन मानिए जितनी अच्छी ये बन के दिख रही है, खाने में बिल्कुल भी उतनी अच्छी नहीं है। <laughs> और खाने में इसका टेस्ट पता नहीं उतना अच्छा क्यों नहीं बना इस बार जितना हमेशा अच्छा बनता था। शायद मैंने मसाला भूनने में कोई कमी छोड़ दी, तो इतनी अच्छी ये पनीर की सब्ज़ी दिख तो रही है पर टेस्ट उतना अच्छा नहीं था इसका, मुझे तो उतना अच्छा लगा।
आज बस ऐसा लग रहा है सारा दिन किचन में ही हूँ और किचन में ही टाइम बन के रेडी हो गई है। और इसको शिफ्ट कर लेती हूँ इसमें, फिर उसके बाद थोड़ी रसोई को साफ करूँगी क्योंकि रसोई में फिर से बहुत सारा सामान फैल गया है और स्पेस नहीं बचता है फिर। और चावल मैं बना ही रही हूँ, इधर सब्जी मेरी बन गई है, चावल बना रही हूँ और बस खाना खा के फिर केक कटिंग करेंगे। अब मैं धो रही हूँ बर्तन, जैसे रसोई फैल गई थी और ये बर्तन खत्म ही नहीं होते, थोड़ी थोड़ी देर में सिंक फुल ही होता है क्योंकि 2 से 3 बार बर्तन ऑलरेडी धुल चुके हैं। और अब इतने ज्यादा बर्तन फिर है, देखो कितने सारे बर्तन हो रहे हैं, बर्तन देखो कितने सारे हो रहे हैं। कोई नहीं, तो मैं जल्दी जल्दी इसको मांज लेती हूँ और ताकि स्पेस हो जाए रसोई में।
तो घर में बाकी सभी लोगों ने खाना खा लिया है और मैं खाना खा रही हूँ अब। और खाना खाने के जस्ट बाद हम केक काटेंगे। और Isha बिगड़ गई है एक छोटी सी बात पे, क्योंकि देबू ने चॉकलेट का एक पीस उठा के खा लिया केक पर से।
और मत फोड़ियो फाड़े।
Happy birthday to you. भागता जा रहा है केक
कली लगाएगी।
आ तो गया। पहले किसे खिलाओगे? जय साई राम को।
जय साई राम।
मुझे पता था चुन्नू को ही खिलाओगे।
हाँ thank you. ठीक है ले छोटू। हाथ से खा इसमें क्या हो, क्या क्या चाहिए?
थोड़ा सा हाँ, मैं साईं बाबा को दूंगी। क्या
देव खा गया उठा के।
ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये
ये रहा बाबू, इसमें भी है। ये देखो और भी है, और भी है हमारे पास, और भी है।
और भी है।
लाओ दो। ये है ना, ये देखो, ये भी लगा हुआ है। बाबू बर्थडे पे कौन से केक प्लीज।
रहने दो, रहने दो ना, उसे रहने दो। तुम्हारी शक्ल आ रही वीडियो में।
पूरी आ रही है।
चाचा हैप्पी बर्थडे चाचा जी आ गया। ओए ला, मुंह से निकाल, मुंह से निकाल, मुंह से निकाल। अरे यार मेरे बाबू का खा रहे थे। ये मैंने ये।